सब्सक्राइब करें, ब्यूटिफुल यू को एंड बेल आइकॉन को प्रेस करें वैसे देखा जाये तो आशक्र के जमाने में हर को इंसान फ्रेश और सुन्दर दिखना चाहता है यह सुन्दरता पाने के लिए आपको कई सारे ऐसे सौन दैरे उत्पादगों का इस्तेमाल करना पड़ता है और साथ ही साथ फेस्वास का भी इस्तेमाल करना पड़ता है कुछ रिसर्च करनुसर भारत के कुल दस में से चार भारती फेस्वास का इस्तेमाल करते हैं जिसमें कई सारी अलग-अलग कंपनियों के अलग-अलग फेस्वास इस्तेमाल करते हैं। आज हम आपको बताएंगे कि आपको फेस्वास का यूज करना नहीं चाहिए और करना है तो कौन-कौन से फेस्वास का यूज करना चाहिए। आपको सही फेस्वास को उप्योग करना हो तो यह चेक करना आपके लिए बहुत आसान है कई ऐसी कमपनी है जो हर्बल का नाम लेकर बाजारों में अपना फेस्वास बेच रहे हैं और कई लोग आँख बंद करके इसके इस्तेमाल भी कर रहे हैं जो कि यह बिल्कुल ही गलत है हमें इस तरह की चीजों का उप्योग नहीं करना चाहिए और नहीं इस तरह का प्रोडक्ट बेचना चाहिए यह चेक करनी के लिए आपको फेस्वास के पीछे देखना पड़ेगा उसमें लिस्ट दी गई होगी अकसर आप जब भी प्रोडक्ट लेते हैं तो पीछे उसे जरूर लिस्ट को पढ़ें उसमें सोडियम लोरियल सलफेट और परबेंस का नाम हो तो वह फेस्वास सही नहीं है मैं फिर से रिपीट करते हूँ सोडियम, लोरील, सलफेट और परबेंस ये नाम जरूर देखें ये नाम जब आपको पीछे न मिले तब ही आप वो फेस वास खरीदे कहीं ब्राण फेस वास को सस्ता बनाने के लिए कई सारी सस्ती चीजों का इस्तिमाल करते हैं जैसे कि ओयल, ओयल मुख्य है यह ओयल, ओयली चेहरे वालों के लिए बहुत इनुकसां दायक चीज है यह चेहरे के सुछ मच्छदर को बन्द कर देती है जिससे पिंपल जैसी बीमारियां हो सकती है यह सारे केमिकल चेहरे को साफ तो करता है लेकिन चेहरे की असली निखार एक दम से चला जाता है साथ ऐसे फेसवास करने से चेहरे पर जुडियां जैसी बीमारियां होती है जिससे आपका चेहरा बिगड़ जाता है